नमस्कार, मैं अजय आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel AJAY YADAV पर। तो कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे हो गए। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं STATIC GK पढ़ाता हूं और मेरी STATIC GK की सीरीज़ भी चल रही है। तो आज मैंने उस STATIC GK series में क्या कराया है, मेजर लेक्स ऑफ इंडिया यानी भारत की प्रमुख झीलें। और इससे पहले जो हमारा टॉपिक कवर हुआ है वो हो गया है मेजर फेयर्स ऑफ इंडिया। और उससे पहले क्या हुआ था, उससे पहले हमारा हुआ था WORLD HERITAGE SITES। ठीक है, तो आज मैं आपको ऐसा क्यों बता रहा हूँ पता है, जो SSC की STATIC GK आती है मैं वही पढ़ा रहा हूँ। तो स्टैटिक के लिए जो भी आप लोग SSC, SSC government job की, फिर चाहे वो CHSL हो, MTS हो या CGL हो, तो आप सभी के उसमें SSC यानी STATIC GK आने वाली है। तो आप सभी जाएं मेरे YouTube channel AJAY YADAV पर और उसमें STATIC GK की सीरीज़ चल रही है। और आज ही मैंने नया टॉपिक शुरू किया है, मेजर लेक्स ऑफ इंडिया यानी कि मेजर लेक्स ऑफ इंडिया। ठीक है, तो अब आपको अगर ज़्यादा कुछ जानना है डिटेल से इसके बारे में तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाइए, वहाँ से सीखिए। बट आज मैं नया सब्जेक्ट यानी क्या अपना फेवरेट सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूँ, जो कि Economics. क्या होती है Economics? क्या आपको पता है Economics क्या होती है? Economics का यूज़ हम कहाँ पर करते हैं? जो Economics के गुरु हैं यानी Economics के जनक हैं कौन है, और Economics को, अर्थशास्त्र को मतलब उसकी जो जड़ है भारत से जुड़ी है, किससे जुड़ी हुई है, और Economics में, Economics के अंतर्गत क्या क्या विधियाँ यानी कार्य आते हैं, हमें ये भी जानना होगा। ठीक है, what is economics and economics के फीचर्स जानने होंगे, एंड Economics के बारे में, Economics के आर्थिक क्रियाएं और अनार्थिक क्रियाएं जाननी होंगी, कितने मतलब कितने Economics कितने पार्ट्स में बांटी गई है, उसके कितने पार्ट्स हैं, तो हमें ये भी जानने को मिलेगा आज। तो आज जल्दी से आइए और देखते हैं Economics होती क्या है। तो Economics, Economics का मतलब क्या होता है? अर्थशास्त्र। ये हमारे पास है Economics, Economics यानी कि अर्थशास्त्र। ये मैं आपको तोड़ के लिख के दिखा रहा हूँ, वैसे अर्थशास्त्र ऐसे लिखा जाता है, कहीं आपको लगा कि सर जी को लिखना ना आता हो तो आप इस भूल में ना रहें। ये होता है अर्थशास्त्र। और ये अर्थशास्त्र मैंने तोड़ के इसलिए लिखा है कि मैं आपको समझा सकूं कि एक्चुअल में अर्थशास्त्र होता क्या है। तो आइए देखिए, ये जो अर्थ है, अर्थ का मतलब होता है धन। ठीक है, धन यानी कि Money, Money. और जो शास्त्र होता है इसका मतलब होता है अध्ययन, यानी कि अर्थशास्त्र का सीधा सीधा मतलब आप समझ भी सकते हैं, जैसा कि मैंने लिखा है, जो भी धन से रिलेटेड अध्ययन, यानी धन से रिलेटेड यानी धन से संबंधित अध्ययन किया जाएगा जिस भी चीज़ के बारे में, फिर चाहे वो कोई देश हो या फिर कोई व्यक्ति हो या फिर कोई कंपनी हो या कुछ भी हो, अगर हम धन से रिलेटेड किसी भी चीज़ के बारे में अध्ययन करते हैं, यानी धन से संबंधित अध्ययन किया जाएगा, तो वह किसके अंतर्गत आता है? अर्थशास्त्र के अंतर्गत आएगा। तो इसी एग्जाम्पल से अब मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना ही है। अब देखिए मैं आगे मिटो के दोबारा से समझाता हूँ आपको। Economics का मतलब आप लोग समझ गए होंगे I hope अच्छे से। अब जो ये Economics यानी अर्थशास्त्र शब्द है, ये अर्थशास्त्र शब्द, इसके जनक कौन है? इसके जनक हैं एडम स्मिथ। आप लोग को मैं सब कुछ लिखवाऊंगा नहीं, अब आप ग्रेजुएट लेवल की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि SSC, यानी कि अगर आप ट्वेल्थ भी पास हैं तो आप कुछ चीज़ें खुद से भी लिख सकते हैं। ये नहीं कि आपको मैं पाँचवीं या छठे या सातवीं के बच्चों की तरह मैं आपको बोर्ड पे एक ही चीज़ लिखूंगा और आपको कहूँगा। और मेरे पास डिजिटल डिजिटल बोर्ड नहीं है कि मैं आपको बार बार लिखता रहूँगा और मेरे को वो होता रहेगा। मेरे पास सिंपल सा वाइट बोर्ड है, तो इसलिए मैं बोलूँगा और आप समझोगे, और लिखो लिखना चाहो तो आप अपने नोट्स बुक में नोट्स में लिखो सकते हो, ठीक है। तो अर्थशास्त्र यानी अर्थशास्त्र जो जनक है कौन है? एडम स्मिथ, ठीक है, एडम स्मिथ है। और जो अर्थशास्त्र यानी Economics किस भाषा से लिया गया है? ये ग्रीक भाषा से लिया गया, यानी ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है, यानी कि यूनानी भाषा से लिया गया है, ठीक है। किससे लिया गया है? Economics यूनानी भाषा से लिया गया है, यानी यूनानी लैंग्वेज, ये लिया गया है यूनानी भाषा से। और अब यानी कि मैंने आपको बता भी दिया, एडम स्मिथ इसके जनक हैं, यानी फादर ऑफ Economics, ठीक है। और जो Economics थी, अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र किताब जो अर्थशास्त्र बुक थी, ये आपकी बुक हो गई। तो ये बुक किसने लिखी थी? अर्थशास्त्र की बुक लिखी थी चाणक्य ने। किसने लिखी थी? चाणक्य ने लिखी थी। जैसे हम क्या, जिन्हें हम क्या कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं, और क्या कहते हैं, और कौटिल्य कहते हैं।
कौटिल्य, ठीक है। बट जो हमारे पास ये कौटिल्य जी थे यानी कि चाणक्य, ये Economics के बहुत बड़े ज्ञाता थे, इसलिए इन्होंने क्या लिखी, पुस्तक लिखी, ठीक है। जहाँ तक कि आज देखिए लाइट चली गई है, इसलिए एक बल्ब यानी कि बंद हो गया हमारा। अब एक सेकंड रुकिए, हाँ नाउ लाइट आ चुकी है दोबारा से। तो हम कहाँ पर थे? हाँ, अर्थशास्त्र की जो बुक थी वो किसने लिखी थी? चाणक्य यानी कौटिल्य ने। और ये कौटिल्य जो थे यानी चाणक्य किस सम्राट, महान सम्राट के अधीन थे? सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन थे। और उनके मंत्री भी थे, एज अ गुरु भी थे, ठीक है। मंत्री बोलते मिनिस्टर थे उनके। अब जो हम बात करते हैं कौटिल्य, जो कौटिल्य ने किताब लिखी थी अर्थशास्त्र, ये किससे संबंधित थी? ये संबंधित थी राजनीतिक आयाम से। किससे संबंधित थी? राजनीतिक आयाम से संबंधित थी। जो कौटिल्य जी ने किताब लिखी थी यानी बुक लिखी थी वो राजनीतिक आयाम से संबंधित थी। बट जो ये अर्थशास्त्र है, जो हमारे हमने यूनानी से Economics लिए, ये हमें अर्थ मतलब राजनीतिक आयाम से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो अब जो हम मतलब पढ़ेंगे Economics, उससे मैं हम ये पढ़ेंगे कि किसी देश को किस तरीके चलाया जाता है, मतलब मैनेजमेंट देखेंगे या सही विकल्प। अर्थशास्त्र हमें सही विकल्प यानी बेस्ट चयन करना सिखाती है, बेस्ट विकल्प का यानी बेस्ट ऑप्शन का चयन करना सिखाती है। तो आइए अब मैं आपको एक एग्जांपल से अर्थशास्त्र समझाता हूँ कि एक्चुअल में Economics क्या होती है। ये एक हमारे पास भाई साहब हैं, इनकी सैलरी है मानिए थर्टी थाउजेंड यानी कि तीस हज़ार रुपये, ठीक है। अब जाहिर सी बात है कि ये कमा रहे हैं कितना, तीस हज़ार रुपये यानी कि thirty thousand rupees in a month, यानी एक महीने में तीस हज़ार रुपये कमाते हैं ये। अब जाहिर सी बात है कमाते हैं, जब में पैसा आता है अकाउंट में तो उन्हें खर्च भी करना है, क्योंकि भाई साहब ये तो है नहीं कि तीस के तीस हज़ार रुपये कुछ खाएंगे पिएंगे नहीं, घूमेंगे फिरेंगे नहीं, या कहीं इनके खर्च नहीं होंगे पैसे। अब ये पैसे को किस तरीके खर्च करेंगे अब हम देखते हैं। ये भाई साहब फ्लैट ले रखा है इन्होंने, फ्लैट, फ्लैट में रहते हैं, जाहिर सी बात है, अच्छी सैलरी है तो फ्लैट में रहेंगे, कहीं झोपड़ी में तो रहेंगे नहीं। तो ये फ्लैट में रहेंगे तो फ्लैट का रेंट जाएगा, रेंट जाएगा हमारे पास फाइव थाउजेंड। ये भाई साहब दिख रहे हैं आपको, ये दूध भी पीते हैं और थोड़ा मोड़ा दूध नहीं पीते, एक किलो पीते हैं एक बार में। तो इनके जो मिल्क है, मिल्क का भी जाएगा महीने में तीन हज़ार रुपये आप मान लो, यानी three thousand rupees for milk, ठीक है। अब जो ये भाई साहब जिम भी जाने लगे हैं, और छोटी मोटी जिम में नहीं जाते, जिम भी ऐसी एकदम ए वन यानी फर्स्ट क्लास की जिम। तो इनकी जिम की फ़ीस जो हो जाती है, जिम की फ़ीस हो जाती है टू थाउजेंड, ठीक है। अब इन्होंने एक कार भी ले रखी है, ये होगी इनकी कार, ठीक है। बस मान लो चाहे कार मान लो, कुछ भी जो भी है। अब ये जो इन्होंने कार ली है इसकी किस्त भी जाती है, मान लो किस्त मान लो लिखो कार की किस्त, यानी कि ईएमआई जो होती है, इन्होंने ईएमआई कितनी जाएगी, एट थाउजेंड मान लो। अब जो हमारे पास बचे टू थाउजेंड रुपीज़, इनके भाई साहब ने एल आई सी करवा रखी है। और जो इतना कुछ मैंने आपको बताया, flat, milk, gym fees, car, car की ईएमआई, ऐसे शॉर्ट में समझेंगे, ठीक है। और उसके बाद मैंने लिखवाया आपको एल आई सी, यानी कि इनकी जो पूरी इनकम बैठती है हो गई तीस हज़ार रुपये, पाँच तीन आठ दो दस आठ दो दस, तो हो गई हमारे पास कितनी हो गई दस और दस बीस ही तो हुई। अब इनके पास बचते हैं कितने, दस हज़ार रुपये। अभी दस हज़ार रुपये अपने बैंक में जमा करते हैं मान लो। अगर नहीं दिख रहा तो सिर्फ सुनेंगे केवल, शोर नहीं मचाएगा कोई भी, ठीक है। हो गए। अब जो हमने इतनी सारी एक्टिविटी करी है, यानी जो क्रियाएं करी हैं, फ्लैट में रहना का जो रेंट जाना है, मिलकर मिलकर जाना है पैसा, जिम की फ़ीस जानी है, कार की ईएमआई जानी है, एल में और बैंक में जमा कराना है, तो ये सब क्या होता है, all are this parts of economics, ये सभी Economics के पार्ट्स हैं। तो Economics हमें यही सिखाती है कि किसी व्यक्ति या किसी देश में अपने आर्थिक क्रियाओं को किस तरीके से संतुष्टि, यानी अपनी आर्थिक क्रियाओं को पूरा किया जाए, यानी अर्थव्यवस्था यानी उसकी आर्थिक स्थिति के बारे में अध्ययन किया जाए। ये जो पर्सन है इसकी आर्थिक खर्चे थे, धन से रिलेटेड एक्सपेंडिचर जिसे हम कहते हैं, तो ये हमें क्या कौन सिखाता है ये सब, ये मैनेजमेंट करना इस तरीके से कौन सिखाता है, Economics.
All are this parts of economics. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ इको, जैसे कि हम देखते भी हैं, ठीक है। तो Economics हमें क्या सिखाती है, इससे आपको पता चला होगा। Economics हमें किसी भी व्यक्ति या किसी देश की आर्थिक स्थिति का अध्ययन कराती है। Economics को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, क्या आप मुझे बता सकते हो? Economics को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यानी कि two parts, macro and micro, ठीक है। Economics को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, macro and micro and macro. Micro मतलब छोटा, यानी कि छोटी, यानी छोटा कह दो या छोटी अर्थव्यवस्था कह दो, और मैक्रो मीन्स बड़ा। अब जो हमारे पास छोटा बड़ा का मतलब क्या है, यानी कि व्यक्तिगत स्तर पर, और ये संपूर्ण स्तर पर, यानी कि किसी देश में, यानी पूरे कंट्री स्तर पर कह सकते हो आप इसे, जैसे कि हम बोल सकते हैं संपूर्ण स्तर। मैक्रो यानी कि क्या, व्यष्टि। हाँ मैं आपको हिंदी में भी लिख दूँ, वरना आप कहोगे ओनली ऑन इंग्लिश में लिख रहे हो सर, कोई बात है, तो ये लो जी आपके लिए हमने हिंदी में भी लिख दिया। जो हमारे पास आता है व्यष्टि एंड समष्टि। व्यष्टि यानी माइक्रो मतलब छोटा, यानी कि व्यक्तिगत। जो हमारे पास आता है माइक्रो यानी व्यक्तिगत, व्यक्तिगत को यानी व्यक्तिगत स्तर पर, व्यक्तिगत स्तर पर आर्थिक समस्याओं का अध्ययन करना क्या कहलाता है? माइक्रो Economics कहलाता है। माइक्रो मतलब व्यष्टि कहलाता है, व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाता है, ठीक है। वह शास्त्र जिसमें व्यक्तिगत स्तर पर आर्थिक समस्याओं का क्या किया जाए, अध्ययन किया जाए, तो कहलाता है हमारे पास माइक्रो Economics. और जो समष्टि होता है यानी संपूर्ण अर्थव्यवस्था को एक इकाई मानकर उस आर्थिक समस्या का अध्ययन किया जाए, वो हमारे पास मैक्रो यानी समष्टि अर्थशास्त्र कहलाता है। तो I hope आप समझ गए होंगे। और जो हमारे पास आर्थिक क्रिया, आर्थिक क्रिया हमारे पास कितने प्रकार की होती है, how many types of economic activity, ठीक है। अब मैं आपको यहीं साइड में समझा देता हूँ। हमारे पास जो आर्थिक क्रिया होती है, इकोनॉमिक एक्टिविटी टू टाइप की होती है। पहला होता है ए इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि आर्थिक क्रियाएं। आर्थिक क्रिया वे क्रियाएं होती हैं जो धन से रिलेटेड होती हैं, ठीक है। धन से रिलेटेड मतलब Money से रिलेटेड। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, फिर पहले तो डेफिनेशन लिख दूँ। आर्थिक क्रिया यानी वह क्रियाएं, सुनकर लिखें जिन्हें ढंग से दिखना रहा हो, वह क्रियाएं जो धन से संबंधित हो, जो धन से संबंधित हो, किससे रिलेटेड हो, Money से। फॉर एग्जांपल जैसे कि पुलिस, पुलिस हो गई, ठीक है, डॉक्टर हो गया, डॉक्टर, पुलिस, या फिर आप बोल दो आर्मी मैन हो गया, कोई भी ईटीसी, जो भी सैलरी या फिर अपने प्रॉफिट यानी धन के लिए काम करता है वो हमारे पास आर्थिक क्रिया होती है। यानी आर्थिक का मतलब मैंने आपको बताया धन से रिलेटेड, जो भी धन से रिलेटेड क्रियाएं यानी एक्टिविटी होंगी वो हमारे पास इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाएंगी। जैसे कि पुलिस, ये सैलरी तो लेती है गवर्नमेंट से। डॉक्टर, अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हो तो डॉक्टर फीस लेता है, अगर आप गवर्नमेंट में जाते हो आपके लिए तो फ्री इलाज है, बट उसे गवर्नमेंट सैलरी पे करती है, ठीक है। आर्मी ऑफिसर या आर्मी मैन जो भी है तो क्या लेते हैं वो लोग, वो भी सैलरी लेते हैं। तो हमारे पास क्या हो जाती है, आर्थिक क्रियाएं यानी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब मैं यहीं पे लिख देता हूँ, साइड में देखेंगे आप लोग, इसका पार्ट बी, ये आर्थिक क्रिया, या हमारे पास जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, how many types of activity, यानी इकोनॉमिक आर्थिक क्रिया जो होंगी हमारे पास क्रियाएं दो प्रकार की होंगी, आर्थिक एंड अनार्थिक क्रियाएं। यहाँ पे होगा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी अनार्थिक क्रियाएं। जिन भी भाइयों को या दोस्तों को अक्सर मतलब मेरे वर्ड्स नहीं दिख रहे हों, कृपया करके अपने हाथों को थोड़ा कष्ट दें और अपने हाथों से खुद से नोट्स प्रिपेयर करें। मैं जो बोल रहा हूँ उसको समझें और लिखें। अगर एक बार में अगर कोई छूट जाता है तो आप सेकंड उस वीडियो को रिज्यूम करें, दोबारा से देखें, ठीक है, रिवाइंड कर करके। अब जो हमारे पास क्या है, अनार्थिक क्रियाएँ, यानी कि जो धन से रिलेटेड नहीं हो, वह क्रियाएं जो धन से संबंधित नहीं होती। वह क्रियाएं जो धन से संबंधित, यानी धन से रिलेटेड, इंग्लिश में लिख देता हूँ जिससे कि याद रहेगा आप लोगों को, थोड़ा बहुत हटकर लिखना चाहिए। वह क्रियाएं जो धन से रिलेटेड क्या नहीं होती, नहीं होती, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल सोशल वर्क यानी कि सामाजिक कार्य होता है। For example for example social work, सामाजिक कार्य जो कि ये फी जिसमें फीस ना लेते हो। एंड जो सेकंड होता है इसका क्या, सामाजिक कार्य के साथ कल्चरल कार्य, कल्चरल वर्क यानी कि सांस्कृतिक, या फिर रिलीजियस हो गया, ठीक है, जो रिलीजियस यानी धार्मिक हो गया। इन सब में वह क्रियाएं हैं जिसमें जो धन से रिलेटेड नहीं होती, ठीक है। इसमें आप अपनी श्रद्धा से जाते हो। अगर कोई धार्मिक, जैसे कि मान लो कहीं पे आपको जागरण करवाना है, तो वो आप स्वयं से जा रहे हो, स्वयं की इच्छा से, उसमें आपको कोई ना तो फोर्स करेगा ना ही आपको उसके बदले में कोई इनकम मिलेगी।
इनकम बोले तो आय है, यानी आपको ना तो वेतन मिलेगा, ना भत्ता मिलेगा, ना कि आय मिलेगी। तो ये आप अपनी इच्छा से जा रहे हो, स्वयं की इच्छा से, तो ये क्या होता है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में आता है, ठीक है। कल्चरल हो गया, सांस्कृतिक कार्य, जो कि आप जैसे मेला वेला का आयोजन कर रहे हो आप कहीं पे, आप थोड़ा सा चंदा वंदा दे रहे हो, तो ये आपकी इच्छा है, आपको कोई फोर्स नहीं करता, ठीक है। तो इस तरीके से होगा। नोट्स कर लें फटाफट, नोट करें ना, जैसे मैंने नोट मतलब लिखवाया है आपको, सेम एज करना है आपको, सेम एज बिल्कुल डिट्टो उतारना है आपको, बिल्कुल समझ लो, छाप देना कॉपी पे। हो गया, कोई नहीं, वीडियो को पॉज करके देख लेना, इसलिए तो मैं हट गया था थोड़ा सा। अब मैं इसे पहले क्लीन कर दूं, कर दूंगा बाद में जाने से पहले। तो चलते हैं, बताओ मुझे आप लोग, अगर आपको मेरी Economics की क्लास अच्छी लगती है तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए, फिर मैं आगे के पार्ट्स यानी कि आगे कंटिन्यू करेंगे क्लास को, उसके बाद देखते हैं कितने स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड है Economics. कैसा लगा आपको मेरा पढ़ाने का तरीका, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलते हैं, bye bye, good night, take care, see you tomorrow, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।